हेलो दोस्तों, आज हम आपको कढ़ी में डालने वाले पकोड़े बना के दिखाएँगे कि ये पकोड़े हमारे एकदम सॉफ्ट और एकदम टेस्टी कैसे बनते हैं। इतने स्वादिष्ट ये पकोड़े बन जाते हैं और इन पकोड़ों को बनाने के लिए एक खास ट्रिक होती है, वही खास जानकारी मैं आपको बताना चाहती हूँ इस वीडियो से कि हमारे पकोड़े एकदम सॉफ्ट और टेस्टी कैसे बनते हैं। तो कढ़ी में हमारे जान आ जाती है जब हमारे हाथ के ये पकोड़े कढ़ी में डल जाते हैं। तो एक हम कैसे बनाते हैं, ये देखिए हमने दो आलू लिए हैं और हमने तीन प्याज लिए हैं। इन चीज़ों को हम कद्दूकस कर लेंगे। प्याज को भी कद्दूकस ही करना है, सोचते हो अगर मिक्सी में बारीक पीसना तो नहीं, उसमें ज़्यादा बारीक पीसा जाएगा। कद्दूकस में छोटे छोटे लच्छे निकलेंगे तो वो अच्छे लगते हैं। तो ये देखिए आधी चम्मच हल्दी और इसमें आधी चम्मच हम नमक और इसमें एक चम्मच मिर्च ये डाल लेंगे। इनको हमने मिक्स करना है। यहाँ पे हमने यही वो खास ट्रिक है मैं आपको बता रही हूँ, यहीं से आप ध्यान से देखें कि मैंने यहाँ पे कोई बेसन का इस्तेमाल नहीं किया है। मैंने सिर्फ आलू प्याज और नमक मिर्च हल्दी को ही मिक्स किया है। मिक्स करने के बाद मैं इसमें दो मिनट तीन मिनट के लिए रख दूँगी। ये क्यों करना है ऐसे, ताकि नमक डाला है मैंने इसमें और आलू से और प्याज से खूब सारा पानी निकलेगा। जितना भी पानी निकलना है वो अभी निकल ले। क्या होता है कि जब हम बेसन का घोल तैयार कर लेते हैं तो पकोड़े बनाते बनाते उसमें से थोड़ी चार पाँच मिनट के बाद एकदम हमारा घोल होता है वो पतला हो जाता है और फिर वे पकोड़े अच्छे नहीं लगते, कोई फैल जाता है, कोई शुरू शुरू के तो टाइट से हो जाते हैं, बाद के एकदम फैल जाते हैं। तो ये इसीलिए होता है कि बाद में है ना नमक पानी छोड़ता है तो हमारा जो घोल होता है पकौड़ों वाला वो एकदम पतला हो जाता है। तो हमने इसमें बाद में हम बेसन इसीलिए डाल रहे हैं, अब दो तीन मिनट हो चुकी है, हमने बेसन को अब डाला है। तो अब डालने का मतलब यही है कि इसमें जितना पानी मतलब कि जितना बेसन लगना है वो अभी लग जाएगा। जितना नमक ने पानी निकालना था प्याज और आलू से वो निकाल दिया है। तो अब यहाँ पे हम एक बूंद भी पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे और जितना हमने बेसन लगाना है वो इसी टाइम लगा दे। बाद में ये हमारा जो घोल होता है वो पतला बिल्कुल भी नहीं होगा। चाहे आप इसको आध घंटे के लिए भी रखते हो तब भी ये घोल ऐसा का ऐसा ही रहेगा, इसमें से कोई पानी नहीं निकलेगा, ये घोल हमारा पतला नहीं होगा। तो इससे भी क्या होता है कि कोई पकौड़ा हमारा फैल जाता है, कोई टाइट हो जाता है, कोई कैसा सॉफ्ट हो जाता है, तो वो नहीं चाहिए। ये देख सकते हो हमारा घोल, हमने एक बूंद भी पानी नहीं डाला है इसमें। नमक की वजह से हमारा ये एकदम अच्छे से घोल बन के तैयार हो गया है। हमने इसमें एक डेढ़ कप बेसन था, मतलब एक कटोरी पूरा नहीं था लेकिन एक कटोरी से ज़रा सा कम था, वही बेसन डाला मैंने। ये देखिए अब इसकी ऐसी छोटी छोटी सी लोइयाँ बना लो या फिर ऐसे ही उठा के डाल दो। ये देख सकते हो इतना बेसन लेना जैसे मैंने आपको दिखाया है।
तेल गरम हो गया है, इसमें हम बारी बारी से एक एक बेसन की इस तरीके से लोई से उठाएँगे बना के और डाल देंगे। ये पकोड़े यकीन मानिए दोस्तों इतने सॉफ्ट और इतने टेस्टी बनते हैं इस तरीके से, क्योंकि इसमें एक सार ही बेसन मिला हुआ है। कहीं से कितनी भी लास्ट तक हम इसको बेसन को बनाएँगे, ये बेसन का गोड़ हमारा पतला नहीं होगा, ऐसा ही रहेगा। तो हमारे हर एक पकोड़े इतने ही सॉफ्ट और एकदम एक जैसे बनेंगे। यही खास ट्रिक थी जो मैं आपको बता रही हूँ। और इसमें यही है कि हमारे पकोड़े का जो गोड़ है, बाई चांस हम कोई जल्दी बना देता है तो कोई थोड़ी लेट लेट बनाता है, थोड़ा आराम से बनाता है। तो उनके लिए भी एक खास ट्रिक है कि अगर आपसे आराम से बनते हैं पकोड़े तो आपका जो पकौड़ों का गोड़ होता है वो है कि पतला नहीं होगा। आराम से भी बनाओ। जितना पानी बेसन से निकलना था, प्याज और आलू में से निकलना था, वो निकल चुका था। और इसी में उसी हिसाब से आप उसी टाइम क्या है कि बेसन डाल सकते हो। बस यही खास ट्रिक है, मैं आपको बता रही थी। तो हमारे पकौड़े कभी भी फैलते नहीं हैं और ना ही कभी टाइट होते हैं और ना ही कभी कोई तो पतला होता है और ना ही कोई फैलता है, ना ही कोई एकदम एक सार हमारे सारे पकौड़े रहते हैं। तो अगर आपको ये आइडिया पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। तो हमने ये देखिए अपने पकौड़ों के लिए पैन भर रखा है, तो सभी पकौड़े ऐसे ही रहेंगे, कोई फैलेगा नहीं, अच्छे से ही बन जाएँगे। ये देख सकते हो कितने अच्छे तरीके से हमारे एक एक पकोड़े गोल मटोल से ये हैं और अच्छे तरीके से निकल आएँगे। अब इनको बनाने के बाद भले ही आप इनको एक घंटा भी रखते हो ना, तब भी ये टाइट नहीं होंगे। वैसे तो हम बनाते ही कढ़ी के अंदर डाल देते हैं, लेकिन बाई चांस रखते भी हो, खाने के लिए भी रखते हो, मान लो कि आपने खाने हैं वैसे ही, तो आपके ये पकोड़े तब भी ऐसे ही सॉफ्ट एकदम टेस्टी रहेंगे। तो हम इनको निकाल लेते हैं और जितना हमारे पास बेसन का गुड़ है पकौड़ों के लिए वही हम इसमें सारा डाल देंगे। और ये देख सकते हो हमारे पकौड़े एक सार हैं सारे, तो कितने अच्छे तरीके से हमने बनाए हैं और एकदम सॉफ्ट है ये। तो हमारी कढ़ी हमारी तैयार हो चुकी है। कढ़ी हमने पहले बना दी थी, तो अब आपको दिखा रही हैं। मैंने ये रेसिपी है जो पकौड़ों के लिए बनाई है, कढ़ी मैंने बना ली थी। अब इसमें ये देखिए मैंने पकौड़े डाल दिए हैं और इसको अच्छे से मिला देंगे। यकीन मानिए दोस्तों, ये कढ़ी पकौड़ा इतना टेस्टी है, अगर इसको कोई भी खा लेगा ना, आपकी तारीफ़ किए बिना रह नहीं सकता। ये गारंटी मैं लेती हूँ, अगर आप ऐसे ही कढ़ी पकौड़ा बनाओगे आपकी सब तारीफ़ करेंगे। और ये रोटी के साथ, परोंठों के साथ, यहाँ तो हम तो क्या करते हैं कि चावलों के साथ ज़्यादा खाते हैं इसको ऐसे।
तो हम ये देखिए हमने क्या किया है, इसमें मिला दिया है अच्छे से और कितने सारे हमारे कढ़ी में पकोड़े आ गए हैं। तो सोच सकते हो कि आपके भी मुंह में पानी आ गया होगा, इतनी टेस्टी ये कढ़ी पकौड़ा बनके तैयार हुई है। आप ज़रूर इस तरीके से एक बार बनाए। अगर आप एक बार बना लेते हो ना इस तरीके को, आप फिर भूलोगे नहीं, क्योंकि आपका डेली का kitchen का काम है, आप इसको भूल नहीं सकते। ये देखिए हमने इधर चावल भी अच्छे से साफ करके धो लिए हैं। हम इसके साथ चावल खाएंगे तो आपको दिखाते हैं। ये देखिए हमारे चावल भी बन के तैयार हैं। और हम चावलों में क्या करते हैं, कढ़ी के साथ ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। हम कढ़ी डालेंगे और यहाँ पे चावल। ये देख सकते हो हमारी कढ़ी कितनी अच्छी और सॉफ्ट से ये पकोड़े हमारे बन के तैयार हो चुके थे। अब इनको हम आपको काट के दिखाएंगे कि कितने सॉफ्ट ये हमारे पकोड़े बन चुके हैं। ये देख सकते हो। फिर से कहते हैं दोस्तों, अगर पसंद आई है ये वीडियो और ये हमारे kadhi pakode तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। इस टाइम हमें आप सबके साथ की बहुत ज़रूरत है। ये देखिए हमारे एकदम सॉफ्ट पकोड़े हैं कि चम्मच रखी और कितने अच्छे से ये कट गए और ऐसे ही रहेंगे हमारे पकोड़े। इतने अच्छे तरीके से ये हमारे पकोड़े बन के तैयार हुए हैं। एकदम टेस्टी हमारी कढ़ी पकौड़ा और चावलों के साथ तो ये लाजवाब बन गए हैं।